किसान साथियों नमस्कार, मैं हूँ रामगोपाल धाकड़, आपका बहुत बहुत स्वागत है JAGO KISAN यूट्यूब चैनल पर। किसान साथियों, आज 6 अप्रैल 2024 है और वार है शनिवार। और शनिवार के दिन किसान साथियों ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि आज आपको किसान साथियों जो आने वाले अवकाश हैं उसके बारे में जानकारी दे दूँ। और दूसरी बात यह है कि सोमवार को जब मंडी चालू होने वाली है तो गेहूँ की अराइवल आज कितनी हुई है, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा। इस वीडियो में पूरा वीडियो देखिएगा, मैं पूरा अपडेट दूंगा कि आने वाले दिनों में छुट्टियाँ कब आ रही हैं और आज मंडी में गेहूँ की आवक कितनी हो चुकी है। भी व्हाट्सएप से पूरा अपडेट मिला है, इस अपडेट को भी आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर करना चाहता हूँ। तो ये अपडेट इस प्रकार हैं।
तुम्हारी नजर क्यों खफा हो गई?
इस अपडेट को किसान साथियों देख लेते हैं कि रतलाम मंडी से ये अपडेट कैसे। तो आप इस वीडियो के माध्यम से पढ़ भी पा रहे होंगे कि मंडी में कब छुट्टी है। तो इस, इस अपडेट में लिखा हुआ है किसान साथियों, ये अपडेट मुझे अभी थोड़ी देर पहले मिला है। इसमें लिखा हुआ है कि समस्त कृषक बंधुओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक 8/4/2024 सोमवार को ही मंडी एक दिन चलेगी। दिनांक 9, 10 और 11 अप्रैल को शासकीय अवकाश होने से मंडी का अवकाश रहेगा। आज दिनांक 6/4/2024 को शनिवार के दिन तक मंडी में लगभग 500 वाहन आ गए हैं। ये अपडेट थोड़ी देर पहले का है, यानी कि आप समय भी देख पा रहे होंगे 12:40 का अपडेट है। और इस समय तक 500 वाहन रतलाम मंडी में आ गए हैं। यह पूरी जानकारी आप तक मैं पहुंचा रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। और आ, आप पूरी तरीके से इस सूचना को बराबर देखिएगा। अगर आपको सही दिखाई नहीं दे रहा हो तो वीडियो का रिजोल्यूशन बढ़ा लीजिएगा, तो आपकी आपको अच्छी तरीके से सूचना का ये अपडेट प्राप्त हो सके। और अपने किसान मित्रों को भी बताइएगा इस अपडेट के बारे में। यानी कि किसान साथियों, सोमवार को मंडी चलेगी, 9 तारीख, 10 तारीख और 11 तारीख को शासकीय अवकाश रहेगा मंडी में। और आज अभी तक 500 वाहन आ चुके हैं और एक दिन में नीलाम 500 वाहन ही होते हैं नीलाम। इस बात का आप अवश्य ध्यान रखें किसान साथियों। तो ये थी किसान साथियों रतलाम मंडी का ये छुट्टी का अपडेट और वाहन की अराइवल, गेहूँ की अराइवल कितनी हो चुकी है, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश की है। तो किसान साथियों, आपने इस वीडियो के माध्यम से अवकाश और आवक के बारे में पूरा अपडेट देखा है, तो आप इस अपडेट को अपने किसान मित्रों को भी बताइए ताकि वो भी अपने कृषि उपज को रतलाम मंडी में नहीं लावे, ऐसा बताइएगा, क्योंकि आवक तो पर्याप्त हो चुकी है। सोमवार को जो नीलामी चलेगी उसके अकॉर्डिंग किसान साथियों जो 500 वाहन मंडी में नीलाम होते हैं। तो किसान साथियों, आपने इस वीडियो के माध्यम से पूरा अपडेट देखा अवकाश का और किसान साथियों आवक का। आज शनिवार है और शनिवार के दिन सोमवार की नीलामी के लिए पर्याप्त वाहन आ चुके हैं। अगर इससे अधिक वाहनों की संख्या होगी तो फिर नीलाम नहीं हो पाएगी, उनको फिर तीन दिन रुकना पड़ेगा। इसलिए किसान साथियों, इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि आप रतलाम मंडी में जो वाहन पर्याप्त हो गए हैं नीलामी के लिए, सोमवार की नीलामी के लिए, तो अब आप नहीं आए और आपका समय बच सके, आपको तीन दिन मंडी में रुकना नहीं पड़े। इसी उद्देश्य के कारण मैंने आज यह वीडियो बनाया है और आप तक पहुंचा रहा हूं। और आप अब रतलाम मंडी में अपने गेहूं के वाहन को लेकर नहीं आवे और केवल एक दिन मंडी चलेगी तो और एक दिन का मालूम है आपको कि केवल 500 वाहन नीलाम होते हैं, तो 500 वाहन तो हो गए अभी तक और कल का दिन पूरा बाकी है, पूरी रात बाकी है, पूरी फिर जो शनिवार की पूरी रात वो भी बाकी है, सोमवार को फिर सुबह मंडी चलेगी तो उसमें 500 वाहन नीलाम होते हैं, तो फिर आपका वाहन अगर रह जाएगा तो आपको फिर तीन दिन रुकना पड़ेगा। इसलिए किसान साथियों, मेरा उद्देश्य यही है कि आपको मंडी की सूचना के बारे में अपडेट देना और किसान साथियों छुट्टी का भी ध्यान रखिएगा, तीन दिन की छुट्टी का। और फिर भी किसान साथियों आगे भी फिर अवकाश आने वाले हैं, केवल एक दिन या ऐसा कुछ मंडी चलेगी, उसकी भी जानकारी किसान साथियों जैसे ही मुझे मिलेगी सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। किसान साथियों सबसे पहले आप तक पहुंचाऊंगा। तो किसान साथियों, ये थी रतलाम कृषि उपज मंडी में वाहनों की आवक और अवकाश के बारे में पूरी सूचना। तो मिलते हैं किसान साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। धन्यवाद।